हे गाईज वेलकम टू टीवी का तड़का जिसमें ट्रीजफो टेवी रोजाना अपनी ओडियंस के लिए लेकर आता है टीवी स्टार्स और शो से जुड़ी साथ छोटी बड़ी खबरे तो चलिए जल्दे से बताते हैं आपको आज की खबरों के बारे में टीवी गदर का पहली टॉप नियूज इस शो की अक्टरिस ने किर्दा के लिए देखा इमली शो स्टा भारत पर मेरी सास भूत है नाम का नया शो आने वाला है जिसमें लीटरों में नसराएंगी अक्टरिस काजल चोहान ऐसे में शो में अपने किर्दार के टोन और लेंग्विश के लिए काजल ने सुम्बल तौकिर खान के शो इमली में उनके किर्दार को देखा ताकि उन्हें सुम्बल के किर्दार से अवधी भाशा और उस टोन में बात करने का पता चल सके इस बात को खुला सा एक्ट्रस ने खुद E-Times को दिये इंटर्व्यू में किया है TV का तर्का दूसरी टॉप नियूज बंध होने जा रहा है ये बड़ा शो खबरे सामने आई है कि सब TV का शो मैडम सर ओफियर होने जा रहा है इस शो के ओफियर होने के बाद ये शो कुछ महीनों के बाद सीजन टू के साथ लोटेगा TV का तर्का तेस्टी टॉप नियूज कुमकुम भाग्या नहीं बल्कि इस शो में होगी अलीशा पवार के एंटरी हालखी में खबरे सामने आई है कि कुमकुम भाग्या में 5 साल का लीप आएगा और इस लीप के साथ अलीशा पवार शो में नेगिटिव शेट में एंटरी देंगी लेकिन आपको बता दे कि अलीशा कुमकुम भाग्या नहीं बल्कि एकता के ही शो बड़े अच्छे लगते हैं कि में एंटरी करने वाली है कलर्स टीवी पर आने वाला है इस शो का हिंदी रिमेक खबरे सामने आई है कि कलर्स टीवी पर जोल थी कनडल शो गीथा का हिंदी रिमेक आने वाला है कहा जा रहा है कि इस शो को शर्षी सुमित प्रेडियूस करेंगे टीवी का तरका पांच वी टॉप नियूज इस वीक सर्मान खान करेंगे इस हसीना को शो से वाहर बिग बॉस 16 के वोटिंग ट्रेंट्स मर नज़र डाले तो फिरहाल सुम्बल तौकिर खान को घर में सबसे ज़ादा वोट्स मिलते नज़र आए हैं इसके साथ ही वो टॉप पर पहुच गई हैं सुम्बल के बाद नमबर है टीना और शालीन का गोटिंग प्रेंट्स में आखरी नमबर पर आई है सौंदरिया शर्मा इन्हें इस हफ्ते सबसे कम वोट मिले हैं तो वहीं लोगों को लगता है कि मेकर्स आखरी तक शालीन और टीना को उनके कंफ्यूज बलव एंगल के लिए नहीं निकालेंगे ऐसे में सौंदरिया के जाने के चांसे सबसे ज़्यादा बने हुए हैं टीवी का तरका चटी टॉप ट्यूज गंगो बाई स्टाइल में पुलिस स्टेशन से बाहर निकली राखी सावन बया की आदर पिछले साल 9 नवंबर को शर्लिन चोपरा ने राखी के खिलाफ कंप्लेंट फाइल करवाई थी शर्लिन का कहना है कि राखी उनकी और बॉलिवूट के बीच की लडाई में बिना वज़े कूद गई है 19 जनवरी को राखी को हिरासत में लिया गया पर जब वो पुलिस स्टेशन से बाहर निकली तो अलगी स्वैग में नज़र आई टीवी का तरका साथ वे राखी टॉप नियोज उर्फी जावेद ने फिर पहनी अजीब तरह की ड्रेस बिग बॉंस फेम और एक्ट्रस उर्फी जावेद अपने अतरंगे ड्रेसिंग सेंस को लेकर काफी पॉपलर है वो कब क्या पहन कर आजाएं कोई अंदाजा नहीं लगा सकता उर्फी जावेद एकबर फिर अपनी नई और यूनिक ड्रेस पहने हुए नज़र आई उनको देखते ही पापराजी की कैमरे उनके तरफ मुड़ गए और कई तस्विरे क्लिक हो गए उर्फी के जंदाज को देख कई लोग उनका मज़ाग भी बना रहे हैं और कह रहे हैं कि वो ड्रेस पहनती हैं या फिर चिपकाती हैं तो ये हैं टीवी की दुनिया की आज की साथ छोटी बड़ी खबरे